Maharashtra में उद्धव सरकार पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। सियासी गलियारों से आ रही खबरों के मुताबिक महाविकास अघाड़ी सरकार के सितारे गर्दिश में हैं। सीएम उद्धव ठाकरे के रिश्तेदारों और मंत्रियों पर ईडी का शिकंजा कस रहा है, तो दूसरी तरफ Congress के कुछ विधायकों ने अपनी नाराजगी जाहिर कर दी है। ऐसे में ये साफ दिख रहा है कि आने वाले दिन उद्धव सरकार के लिए मुश्किलों भरे हो सकते हैं। क्या है खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। राजनीति में कोई किसी का सगा नहीं होता है। हर नेता मौके पर चौका लगाने की फिराक में रहता है। Maharashtra की सियासत में भी इस वक्त सियासी बवंडर के आसार नजर आ रहे हैं। Maharashtra में Congress, NCP और शिवसेना गठबंधन की सरकार चल रही है। महाविकास अघाड़ी सरकार के मुखिया उद्धव ठाकरे हैं। Maharashtra के सियासी गलियारों में इस वक्त घमासान मचा हुआ है। खबरों की माने तो Congress के विधायकों ने बगावती तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। Maharashtra में तीनों दलों की सरकार चल रही है और तीनों दलों के बीच तकरार की खबरें लगातार आती रहती हैं। अब खबर आ रही है कि Maharashtra के कम से कम 25 Congress विधायकों ने महाविकास अघाड़ी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने Congress के मंत्रियों के खिलाफ ही शिकायत करने के लिए पार्टी अध्यक्ष Sonia Gandhi से मिलने का वक्त मांगा है। इन बागी विधायकों का आरोप है कि उनकी ही पार्टी के मंत्री उनकी चिंताओं का जवाब नहीं देते हैं। विधायकों ने एक खत में Sonia Gandhi से चीजों को ठीक करने के लिए हस्तक्षेप करने को कहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कुछ विधायकों ने कहा है कि सरकार में मंत्री, विशेष रूप से Congress के मंत्री, उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। उनमें से एक ने कहा, अगर मंत्री विधायकों के निर्वाचन क्षेत्रों में काम को लागू करने को लेकर अनदेखी करेंगे तो पार्टी चुनावों में अच्छा प्रदर्शन कैसे करेगी। साथ ही Congress विधायकों ने तालमेल की कमी पर भी Sonia Gandhi का ध्यान खींचा है। इन विधायकों ने यह भी कहा है कि सरकार में मंत्री बैठक कर लेते हैं और उसकी जानकारी बाद में मिलती है। एक Congress विधायक के मुताबिक जब एच के पाटिल ने हाल ही में एक बैठक की थी जिसमें Congress मंत्रियों को तीन-तीन विधायक आवंटित किए गए थे। ये स्पष्ट रूप से एमवीए सरकार बनने के कुछ महीने बाद किया गया था, लेकिन हमें इसके बारे में केवल ढाई साल पहले ही पता चला। अब भी कोई नहीं जानता कि कौन सा मंत्री हमसे जुड़ा हुआ है। Congress के विधायकों ने कहा कि पार्टी NCP से पिछड़ गई क्योंकि उप मुख्यमंत्री अजीत पवार नियमित रूप से NCP विधायकों से मिलते हैं, धन आवंटित करते हैं और उनकी शिकायतें सुनते हैं। विधायकों ने Congress के अंतरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi से जल्द इस मामले के निपटारे के लिए कहा है। साथ ही ये भी चिंता जताई है कि अगर अभी कोई कदम नहीं उठाया गया तो Maharashtra में भी Congress की हालत पंजाब जैसी हो जाएगी। इस वक्त गेंद Sonia Gandhi के पाले में है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या Sonia Gandhi Maharashtra सरकार और Congress के लिए संकटमोचक बन पाएंगी या नहीं। db live ki report.